हेलो फ्रेंड्स, मैं आदित्य और आपके अपने यूट्यूब चैनल Always Study में आप सभी का स्वागत करता हूं। आज है 22 अगस्त। 22 अगस्त के जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चन बन सकते हैं इस वीडियो में डिस्कस किया गया है। चलिए बढ़ते हैं हम लोग जो है अपने क्वेश्चन की तरफ। उससे पहले अगर आप चैनल पे नए हैं Always Study पे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, कमेंट करके बताइए कि आपको वीडियो कैसा लगता है और अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करिए। आपका ज़्यादा से ज़्यादा दो से तीन मिनट लगेगा। चैनल पे अगर अभी नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने में, लाइक करने में, कमेंट करने में और शेयर करने में। आप शेयर कर देंगे, अदर किसी के पास जाएगा, देखेगा वो Always Study पे क्वेश्चन आ रहा है, ऐसे पढ़ाया जा रहा है, उसे पसंद आएगा। अगर जिसकी जिसको पता ही नहीं होगा Always Study चैनल के बारे में तो वो कैसे जो है जानेगा। इसलिए प्लीज़ आप लोग चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा जितने भी आपके फ्रेंड हैं अगर उनका फ़ोन मिले तो उनके फ़ोन में सब्सक्राइब कर दिया करिए, उनको बता दिया करिए। और जो आपको विज्ञान का जो शाम को क्वेश्चन मिलता है वो कंपटीशन एग्जाम के लिए आपको बहुत ही यूजफुल वीडियो है। हर एग्ज़ाम के लिए जितने भी क्वेश्चन आपको दिए जा रहे हैं वहाँ पे वो सारे एग्ज़ाम में, बोर्ड एग्ज़ाम हो या आपका कंपटीशन एग्ज़ाम हो, वो सारे क्वेश्चन इतने जर्नल क्वेश्चन हैं, इतने अच्छे क्वेश्चन हैं कि आपको कहीं ना कहीं जो है देखने को मिलते ही हैं। ठीक, चलिए अब बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ। आज का क्वेश्चन है पहला जो है sports I I B R, sports I B R brand, sports I B R brand ने किस भारतीय क्रिकेटर को भारत में दो साल के लिए अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? रोहित शर्मा जी को ये कार्यभार दिया गया है। रोहित शर्मा जी को स्पोर्ट्स आईबीआर ब्रांड ने भारतीय क्रिकेटर हैं, इनको जो है रोहित शर्मा जी को दो साल के लिए ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है रोहित शर्मा जी को। ठीक, आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। अगला क्वेश्चन है स्वच्छ सर्वेक्षण, स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 के अनुसार सबसे साफ शहर जो है वह है इंदौर। ठीक है, इंदौर ऐसा शहर है 2020 के अनुसार जो है स्वच्छ सर्वेक्षण होता है, एक सर्वे किया जाता है, उस सर्वे में इंदौर में पाया गया कि इंदौर 2022 का सबसे साफ सुथरा शहर है। ठीक, ये जो कि बहुत अच्छी बात है। आप कहीं भी रहिए, घर पे रहिए, कहीं भी रहिए, साफ सुथरा चाहिए ही, साफ सुथरा रहना ही चाहिए। ठीक, तो ये जो है इंदौर के लिए बहुत अच्छी बात है, इंदौर के लोगों के लिए बहुत अच्छी बात है कि ये सर्वेक्षण जो ये सर्वे होता है इसमें इनका जो है ये बताया गया, ये पता चला कि इंदौर जो है सबसे साफ शहर माना गया इस वर्ष 2020 में। ठीक, आगे अब बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। अगला क्वेश्चन है किस देश की महिला क्रिकेटर टीम की ऑलराउंडर किस देश की महिला क्रिकेटर टीम की ऑलराउंडर लॉरा मार्श ने क्रिकेटर के सभी प्रारूपों से संन्यास का ऐलान कर दिया है? तो वह हैं इंग्लैंड की। इंग्लैंड की लॉरा मार्श जी जो हैं, इन्होंने क्रिकेट से जो है अब संन्यास लेने का जो आदेश अपना ऐलान कर दिया है कि अब हम जो है संन्यास लेंगे। इससे पहले महेंद्र सिंह धोनी अंतर्राष्ट्रीय मैच से जो है संन्यास लिए। इसके बाद जो है उनके तुरंत बाद जो है रैना जी, सुरेश रैना जी ने भी संन्यास लिए और ये भी अभी हाल ही में जो है एक से दो दिन पहले जो है इन्होंने ये अपना ऐलान किया। इन्होंने ये बताया कि हम भी अब जो है संन्यास लेना चाहते हैं। ठीक, तो ये तीन बहुत अच्छे खिलाड़ी थे। ये तीनों जो है अभी हाल ही में समझ लीजिए कि ये जो है ये अपना जो है क्रिकेट से संन्यास ले रहे हैं। ठीक, आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, सबसे तेज चार्ज होने वाली विद्युत वाहन जो है वो है टेस्ला। ठीक, टेस्ला जो सबसे जो है वाहन, ये टेस्ला जो है सबसे तेज विद्युत से चार्ज होने वाली ये वाहन है। ठीक, सबसे तेजी से ये चार्ज होती है टेस्ला। ठीक, आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। जापान की डबल ओलंपिक विजेता आयका, जापान की डबल ओलंपिक विजेता आयका ताकाहाशी ने हाल ही में किस खेल से संन्यास लिया है? बैडमिंटन से। ठीक है, अभी इससे पहले जो हमने बताया उन्होंने जो है क्रिकेट से, इंग्लैंड की थी, इन्होंने जो है क्रिकेट से संन्यास लिया। उससे पहले जो बताया गया सुरेश रैना और महेंद्र सिंह धोनी, इन्होंने भी जो है क्रिकेट से ही संन्यास लिया। और ये जो है अब जापान की हैं, ठीक है, ओलंपिक की खिलाड़ी हैं, ओलंपिक से संन्यास लिया आयका ताकाहाशी ने। ठीक, ये बैडमिंटन की खिलाड़ी थी, इन्होंने जो है अब संन्यास ले लिया है। ठीक, आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन हम लोग, अगला क्वेश्चन है हमारा, किस राज्य सरकार ने सभी सेवारत सेवारत व सेवानिवृत्त सैनिकों को ग्राम पंचायत प्रॉपर्टी टैक्स से छूट देने का फैसला किया है? तो वह है महाराष्ट्र सरकार। महाराष्ट्र सरकार ने, सरकार जो ये महाराष्ट्र की सरकार है, उन्होंने ये कहा है महाराष्ट्र राज्य में कि जो सेवारत और सेवानिवृत्त सैनिकों का जो है ग्राम पंचायत प्रॉपर्टी टैक्स लगता है उसमें जो है वो छूट देने का आदेश महाराष्ट्र सरकार ने, महाराष्ट्र राज्य ने ये जो है आदेश दिया है कि अब छूट मतलब प्रॉपर्टी टैक्स में जो बहुत जो टैक्स लगता था उसमें कुछ छूट देने की बात कही है। ठीक, आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। एक बार इस पर फिर से हम लोग बात कर लेते हैं, एक बार क्वेश्चन इसको देख लेते हैं। किस राज्य सरकार ने, वह कौन सा राज्य सरकार है जिसने सभी सेवारत व सेवानिवृत्त सैनिकों को ग्राम पंचायत प्रॉपर्टी टैक्स से छूट देने का फैसला दिया है? तो वह महाराष्ट्र सरकार है। ठीक, आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग जो है। अगला क्वेश्चन है, गूगल ने भारत में, गूगल ने भारत में रोजगार आवेदन हेतु किस एप्लीकेशन को लॉन्च किया है? गूगल ने भारत में रोजगार आवेदन हेतु किस ऐप को लॉन्च किया है? कोरमो जॉब्स ऐप को लॉन्च किया है। कोरमो कोरमो जॉब्स जॉब्स ऐप्स को लॉन्च किया है। ठीक, गूगल ने गूगल ने भारत में रोजगार को देखते हुए इस एप्लीकेशन को लॉन्च किया है। ठीक, आगे बढ़ते हैं। ड्रीम इलेवन ने कितने करोड़ रुपए में आईपीएल 2020 मतलब कि 2020 सीजन के लिए स्पॉन्सरशिप साइट्स खरीदे हैं? दो दो सौ बाईस करोड़ रुपए की ये जो है खरीदारी की गई है। ड्रीम इलेवन ने आईपीएल 2020 सीजन के लिए स्पॉन्सरशिप राइट्स खरीदने के लिए जो है 222 करोड़ रुपए खर्च किए हैं, जो कि बहुत बड़ी रकम है, 222 ठीक करोड़ रुपए। ठीक है, ये बहुत बड़ी रकम है। ड्रीम इलेवन ने ये जो है कदम उठाया है। ठीक, आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। अब अगला क्वेश्चन है, वह आईआईटी संस्था, वह आईआईटी संस्था किसने राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2022 के प्रस्तावों को अपनाते हुए अपने परिसर में शास्त्रीय एवं लोक कला अकादमी की शुरुआत की है? वह आईआईटी संस्था जिसने राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के प्रस्तावों को अपनाते हुए अपने परिसर में शास्त्रीय एवं लोक कला अकादमी की शुरुआत की है, तो वो जो है आईआईटी खड़गपुर, आईआईटी खड़गपुर ने ये जो है शास्त्रीय एवं लोक कला अकादमी की शुरुआत जो है आईआईटी खड़गपुर ने की है। यहाँ पे क्वेश्चन समाप्त होता है। अगर आपको क्वेश्चन अच्छे लगे तो क्वेश्चन को जो है आप रिवीजन अच्छे से करिए, नोट्स करिए अपने नोट में। और अगर अभी तक चैनल पे अगर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को बिना सब्सक्राइब किए मत जाइए, बेल आइकन को दबा लीजिए जिससे आपको नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले वीडियो पड़े तो पहुंच जाए। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching.